की राजनीति।
साहब, आप इस पर जवाब दे दीजिए, उसके बाद मैं शिवसेना के दोनों गुटों के मेहमानों के पास जाऊँगी।
पूरी की पूरी पोल खुली हुई है इनकी और सत्ता के लालच
ठीक है।
देखिए, बड़े अफसोस की बात है
में कहीं तक भी जा सकते हैं।
हाँ।
जिस तरह से, बड़े अफसोस की बात है जिस तरह से आशुतोष जी यहाँ का रेप वहां का रेप, जिस तरह से हमने हर रेप के खिलाफ बोला है महिलाओं की सुरक्षा के बारे में, अगर वाकई कोई सरकार चिंतित रही तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही। <laughs> जिस प्रदेश में आप बैठे हुए हैं और जिस प्रदेश के पार्टी के आप स्पोक्स पर्सन है, उस प्रदेश में भी क्या होता था वो आपको ही पता है। और आज जिस तरह से महिलाओं को सुरक्षा देने का काम किया है वो हम लोगों ने, हमारी सरकार ने किया है।
हम्म।
इसलिए इस तर, इस तरह के कलर देना बंद कीजिए और जो आप मुंह खोल के बोलिए ममता बनर्जी के बारे में कि आरजी कर हॉस्पिटल में जिस तरह से बचाने का काम हुआ। देखिए, दो बातें बातें हैं जो आपको समझना पड़ेगा। एक जो जो वहां पर बलात्कार हुआ और उस रेपिस्ट को बचाने का काम किया, तो पहले तो आपने बलात्कार होने दिया, जिस तरह से आपका आपका जो अरेंजमेंट है, वो आपका एडमिनिस्ट्रेशन है, उसने उसने भी इस तरह के काम करने का अंजाम देने का पूरी आजादी दी और उसके बाद उसको सपोर्ट करने का काम किया।
ठीक है। हम्म।
यही बात जो है पूरे देश की जनता जो आपसे पूछ रही है और आपको भी पूछना चाहिए ममता बनर्जी से कि क्यों बचाने का काम किया। उसी वक्त उठाते उसको जेल में डाल देते, उसी वक्त कहते कि तीस दिन के अंदर फांसी दे देंगे।
ठीक है। दो लाइन में आशुतोष जी आप इस पर जवाब दे दीजिए।
उस वक्त क्यों नहीं आपने फांसी देने का ऐलान किया जो अभी आप जो है अभी फांसी देने का ऐलान कर
आनंद दुबे जी, कृष्णा हेगड़े जी, उसके बाद मैं फौरन आपके पास आ रही हूँ। ठीक है, ठीक है जफर साहब, ओके। आनंद आनंद दुबे जी, मैं आ रही हूँ आपके पास जल्दी से। आशुतोष जी।
चित्रा जी देखिए, जफर साहब ने बहुत अच्छी बात करी है। मैं सौ बार सवाल पूछूंगा ममता बनर्जी से, क्यों रेप हुआ, बचाना नहीं बचाया, ये मैं पुलिस नहीं हूं, मैं जजमेंटल नहीं हूं, लेकिन ये जरूर जानता हूं कि हाथरस में उसके उस बेटी की लाश पुलिस ने पेट्रोल डाल के जलाई थी उसकी माँ बाप को बिना मिलने से पहले।
हम्म।
ये जरूर बताऊंगा कि बिल्किस बानो के रेप गैंग रेप को आपने माला पहनाया था और मिठाइयां बांटी थी। ये जरूर बताऊंगा चिन्मयानंद को आपने बेल दी और ये जरूर बताया कि राम रहीम को आपने पेरोल पे रखा।
ठीक है
ये इस देश में सबको पता होना चाहिए।
आनंद दुबे जी, अब सीधे आपके पास आते हुए, महाराष्ट्र में भी हमने देखा दो छोटी बच्चियों के साथ किस तरह से रेप का घृणित मामला सामने आया, लेकिन कई बार चाहे वो सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो, अपने अपने हिसाब से रेप के मामले में परिभाषाएं क्यों तय करने लग जाते हैं नेता, ये बड़ा सवाल है। कम से कम रेप जैसे मुद्दे पर इस देश की पॉलिटिक्स बंद होनी चाहिए। वो आपके हमारे सारी इस देश की बेटियों से जुड़ा हुआ इतना गंभीर मामला है, इसको भी लेकर इतनी सस्ती पॉलिटिक्स क्यों देखने को मिलती है? आनंद दुबे जी।
चित्रा जी नमस्ते। किसी भी देश के सर्वोच्च पद पर बैठे अगर राष्ट्रपति महोदय आदरणीय द्रौपदी मुर्मू जी अगर ये कहें कि आज मन दुखी है, व्यथित है और भयभीत है, ये हम सबको बहुत ही दुख में डुबोने वाला बयान है, शर्मसार करने वाला बयान है। हम सब आज हमारी नजरें खुद झुक गई कि हमारे राष्ट्रपति अगर इस, इस विषय को लेकर दुखी हो गई तो ये पूरे देश के लिए दुख का कारण है। जम्मू कश्मीर से लेकर कश्मीर कन्याकुमारी तक, अटक से लेकर कटक तक, इसमें राज्यों को मत जोड़िए, इसमें पार्टियों को मत जोड़िए, इसमें भाजपा कांग्रेस मत करिए। रेप रेप होता है, हर जगह अगर कहीं भी हो रहा है उसकी हमें निंदा करनी चाहिए, लेकिन दुख तब होता है जब भारतीय जनता पार्टी अपनी सुविधा के अनुसार उसमें राजनीति खोज लेती है। कोलकाता में घटना घटी है तो वहां पर कोलकाता बंद, पश्चिम बंगाल बंद कर देती है, लेकिन जब बदलापुर महाराष्ट्र में घटना घटती है और जब विपक्ष के नेता बंद करते हैं तो इन्हीं के समर्थक कोर्ट में जाकर उस बंद को रोक देते हैं और उसमें रोड़ा अड़का देते हैं। चित्रा जी, ऐसा क्यों? ये सिलेक्टिव राजनीति क्यों? जब भारतीय जनता पार्टी से जुड़े लोग उस स्कूल के ट्रस्टी पाए जाते हैं और उनके समर्थक पाए जाते हैं तो उन पर कार्रवाई होने में समय लगती है, और जब कोलकाता में घटना घटती है तो वहां की पुलिस पर भारतीय जनता पार्टी ऐसे ऐसे आरोप और कटाक्ष करती है कि आपके सामने दिख रहा है।
हम्म।
ये क्यों नहीं कहा जाता कि भाई कोलकाता के पुलिस भी दोषी है तो साथ में ही महाराष्ट्र की पुलिस भी दोषी है, बदलापुर की भी पुलिस दोषी है। ये सामूहिक प्रयास से ही हल होगा चित्रा जी, कोई नेता नहीं होगा, शायद किसी का विवेक बुद्धि इतना नहीं मरा होगा जो इस पे सिलेक्टिव राजनीति करेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से कोई सवाल नहीं पूछता।
बिल्कुल।
चित्रा जी, आप तो इतनी अनुभवी पत्रकार हैं, आप सवाल पूछिए, हम सब आपके साथ खड़े हैं।
हम्म।
आप पूछिए ना कि महाराष्ट्र में बदलापुर में चार साल की बच्ची सुरक्षित नहीं है, सत्तर साल की महिला सुरक्षित, माता सुरक्षित नहीं है, हमारी बहन सुरक्षित नहीं है, तो सुरक्षित कौन है?
मुझे लग रहा है शुरू से आपके कान में आवाज नहीं गई। ठीक है, वरना बीजेपी के नेता से लगातार सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है आनंद दुबे जी, आपने महत्वपूर्ण बात कही है बदलापुर मामले को लेकर, और यह बात भी सच है कि विपक्ष को वहां पर प्रदर्शन करने की इजाजत नहीं मिली है।
और उसके बाद
लेकिन एक छोटा सा जवाब आनंद दुबे जी, कृष्णा हेगड़े जी, उसके बाद में फौरन एंटी रेप कानून क्या बनना चाहिए?
वो नंबर आएगा नहीं इस पे, एक मिनट।
ममता बनर्जी जिसकी मांग कर रही है केंद्र सरकार बनाए इसको, वरना वो धरना प्रदर्शन करेंगे, और क्या आप लोग भी उसका हिस्सा बनेंगे, आप लोग भी शामिल रहेंगे दिल्ली में उस प्रदर्शन के?
एक 2020 में हमने एक कानून लाया महाराष्ट्र में, शक्ति सुरक्षा कानून।
हाँ।
वो आज भी द्रौपदी मुर्मू जी के आदरणीय जी के टेबल पर पड़ा है। दो साल से ये महायुति की सरकार महाराष्ट्र राज्य में बैठी है। आप पूछे कृष्णा हेगड़े जी को कि क्यों वो कानून नहीं बन रहा है, कौन रोक के रखना चाहता है, कौन हमारी माताओं बहनों की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करना चाहता है।
हम्म।
अगर एक कानून जो पहले से हमने रेडी किया है, सिर्फ आपकी मोहर लगा के उसे पारित करना है, वो आप कर नहीं पाए तो आप एंटी रेप सुरक्षा कैसे लाएंगे?
हम्म।
अगर ममता दीदी कह रही है कि केंद्र सरकार में आपकी पूर्ण बहुमत की सरकार है, एनडीए के नेतृत्व में आपकी सरकार है, तो आप कड़ा कानून क्यों नहीं लाते?
हाँ। हाँ।
अब आप बताइए, इसमें कोई प्रश्न चिन्ह कैसे उठा सकता है?
नहीं, अगर वो नहीं लेकर आते हैं तो क्या आप लोग दिल्ली में ममता बनर्जी के साथ शामिल होंगे?
जो ममता दीदी
जल्दी से इसका जवाब दे दीजिए, उसके बाद हेगड़े साहब के पास जा रही हूं मैं।
तो बैठ के नहीं तो बैठ के बात करेंगे ना, बैठकर इस पर बात करेंगे, चर्चा करेंगे।
हाँ।
देश की सुरक्षा का मुद्दा है, इस पर तो कोई, हाँ, इस पर तो हम संवेदनशील होते हैं, गंभीर होते हैं।
ठीक है। हाँ। कृष्णा हेगड़े जी, उन्होंने बदलापुर वाला मामला उठाया है।
तो अगर ममता दीदी के नेतृत्व में अगर कोई धरना होगा तो करेंगे।
ये बात तो सच है कि अगर पश्चिम बंगाल में विपक्ष भारतीय जनता पार्टी प्रदर्शन करे और उसको ममता बनर्जी रोके, तब तो फिर ममता बनर्जी की सरकार बहुत बुरी है। लेकिन उसी तरह की परिस्थिति क्या महाराष्ट्र में पैदा नहीं हो गई है? और ये जो सेलेक्टिव राजनीति है रेप जैसे मामले पर, क्या वो बंद नहीं होनी चाहिए? कृष्णा हेगड़े जी, आप लोग तो सरकार में हैं, आपके मुख्यमंत्री हैं महाराष्ट्र में।
देखिए चित्रा जी, एजिटेशन करना एक संवैधानिक अधिकार था और जो भारतीय जनता पार्टी या वेस्ट बंगाल की जो जनता ने आज एजिटेशन किया तो आप देखेंगे तो पहली बार टीएमसी की जनता भी रास्ते पे उतर गई और वहां पर वो हल्ला कर रही थी और गोली चला रही थी।
हम्म।
तो आप सोचिए कि कैसे टाइप के वहाँ के लोग हैं जो ऐसा करते हैं कार्यकर्ता। दूसरी बात है कि हमारे आशुतोष जी जो समाजवादी के प्रवक्ता कह रहे थे कि राम रहीम को बेल दिया, इसको बेल दिया, उसको दिया। अरे आशुतोष जी, पहले आपको ये समझना चाहिए कि हम सरकार बेल नहीं देती, कोर्ट बेल देती है, फरलो देती है और पेरोल देती है। और हमारे दुबे जी तो इतने सज्जन इंसान हैं कि खुद के राज्यों के कैसे उन्होंने महाराष्ट्र की अभी उन्होंने खिल्ली उड़ाई, आपने देखा है। और आशुतोष जी कह रहे थे भाई लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम था। अरे आप कार कार सेवकों पे गोली किसने चलाई थी? आप ही की सरकार ने चलाई थी ना, दुनिया अभी तक भूली नहीं है।
चित्रा जी, चित्रा जी,
हम्म।
दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ, सुनिए,
आनंद जी उनकी बात
चित्रा जी,
वेस्ट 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 west Bengal और महाराष्ट्र में, west bengal और महाराष्ट्र में बहुत ही फर्क है।
पूरी हो जाए, मैं फौरन आ रही हूँ आपके पास, एक बार उनकी बात पूरी हो जाए। हाँ।
यहाँ पर जो आरोपी है वो जेल में है, उसके ऊपर रेप चार्ज लगाया है, उसके ऊपर पॉक्सो लगाया है, स्कूल के ऊपर एडमिनिस्ट्रेटर बिठाया है, जो टीचर है, जो प्रिंसिपल है, उनके ऊपर भी पॉक्सो लगाया है, जो पुलिस कर्मचारी है उनको निलंबित कर दिया है। और वेस्ट बंगाल में क्या हुआ, हाईकोर्ट को फटकारना पड़ा, सुप्रीम कोर्ट को फटकारना पड़ा, उसके बाद इन्होंने एक्शन नहीं लिया।
हम्म।
उसके पहले जो महिला जो पीड़ित डॉक्टर जिनकी हत्या हुई, जिनकी रेप हुई, उन उनके मृत्यु मृत्यु को उन्होंने सुसाइड दिखाने की कोशिश की। इधर फर्क पड़ता है। लेकिन आप देख, मैं कहता हूं कि दोनों जो घटनाएं हैं, दोनों की निंदा करनी चाहिए और दोनों बहुत दुर्भाग्यपूर्ण और हम दुखद घटनाएं हैं। लेकिन हम इसमें दोहरा मापदंड देखिए।
हाँ।
राहुल गांधी का कुछ बयान आया वेस्ट बंगाल पे, प्रियंका गांधी का कुछ बयान आ गया, इतने सब इनके प्रवक्ता है वेस्ट बंगाल के बारे में बात करते हैं, नहीं, ये सब महाराष्ट्र आ रहे हैं यहाँ पर और भी उकसाने के लिए, बस बस भरकर लोगों को रेलवे ट्रैक पर लेके आ रहे हैं लाइफलाइन बंद करने के लिए,
चित्रा जी,
हम्म।
एक अराजकता फैलाने के लिए, क्योंकि ये इनको जमता नहीं कि नरेंद्र मोदी जी फिर से तीसरी बार जीत के आए, ये इनको अभी तक सहन नहीं हो रहा है, इनको पच नहीं रहा है, इसके लिए इनकी ये कोशिश है।
ठीक है। आनंद दुबे जी दो लाइन में जवाब दीजिए, राजनीतिक बयानबाजियां कैसे बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं, हम बयान सुनाने वाले हैं, लेकिन उसके पहले आनंद जी आप बहुत देर से हाथ उठा रहे हैं, बोलिए।
चित्रा जी, चित्रा जी, अपने लोगों की लड़ाई लड़ने के लिए, अपने लोगों के लिए न्याय मांगने के लिए ये महाराष्ट्र की खिल्ली उड़ाने जैसे शब्दों का कृष्णा हेगड़े जी कैसे प्रयोग कर सकते हैं?
नहीं, क्या क्या किया फिर आपने, अभी क्या किया आपने?
हम अपने लोगों के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, अपने लोगों को न्याय दिलाना चाहते हैं।
आप तो वेस्ट बंगाल में ऐसा होना चाहिए, महाराष्ट्र में ऐसा हो रहा है।
हमारे राज्य में हमारे सबसे बड़े महापुरुष, हमारे आदर्श आदरणीय छत्रपति शिवाजी महाराज के स्टैच्यू में अगर आप लोग भ्रष्टाचार करोगे, एक साल भी नहीं बीतेगा वो मूर्ति खंड खंड हो जाएगी।
अरे देखिए, पहले पहले आपकी जो स्टेट की अस्मिता रखिए, आपके देश की अस्मिता रखिए, पहले आपके देश की अस्मिता रखिए, आपके राज्य की अस्मिता रखने के लिए सीखिए।
और अगर हम उसके लिए आंदोलन करेंगे, उसके लिए न्याय मांगेंगे, तो आप हमें महाराष्ट्र से खिलवाड़ करने के लिए संबोधित करोगे।
अरे आनंद जी, पहले देश की अस्मिता रखिए, राज्य की अस्मिता रखिए, ऐसे ही देश की और
शर्म आनी चाहिए आपको।
आपको शर्म आनी चाहिए।
राजनीति खिल्ली मत उड़ाइएगा, ये ठीक नहीं है।
राजनीति का स्तर इतना हल्का मत करिए। आप सरकार में आए हो लोगों की सेवा करने के लिए।
महाराष्ट्र की जनता भी आपको देख रही है, आप क्या बोल रहे हो। आप
ममता दीदी
एक एक करके अपनी बात रखेंगे
अगर आपको सपोर्ट
ठीक बोल रही है,
तो मुझे लग रहा है कि
और ममता
आने वाले समय में पूरे
ज्यादा बेहतर तरीके से पता चल
बनर्जी, नहीं नहीं चित्रा
देश में
पाएगा।
जी, ममता
आपका सफाया होगा,
रेप जैसे मसलों पर भी
ममता बनर्जी खुद एक
सभी राज्य
सेलेक्टिव
महिला है,
राज्य दर आप हारोगे,
पॉलिटिक्स क्यों होती है
ममता बनर्जी
देश में
और राजनीतिक दलों की
खुद एक महिला है।
हारोगे, केंद्र में
जुबान एक जैसी इस पूरे
उन्होंने ये केस
हारोगे, हर
मामले में
पे कैसे
जगह हारोगे,
नजर क्यों नहीं आती है?
बर्ताव
एक एक
आपको
किया हमने सब देखा
करके,
हारना ही होगा।
है।
हाँ,
और वो कह रहे हैं कि मैं, आनंद दुबे कह रहे हैं कि भाई हमने नए कानून बनाए, इनकी सरकार तो ढाई साल मंत्रालय नहीं गई, फेसबुक लाइव कर रहे थे, ये क्या कानून बनाए? कानून तो पहले से ही है यहाँ पर लागू, और हमने पूरा एक्शन लिया है इनके खिलाफ।
हमने जो कानून बनाया, शक्ति कानून, वो आप लागू क्यों नहीं कर रहे हैं?
इनसे हमको कोई मॉरल साइंस की सबक नहीं चाहिए।
किसका डर है? किसके, किस, किसका आपको आदेश है?
आनंद दुबे जी, मॉरल साइंस की सबक आप खुद के लिए रखिए, मॉरल साइंस की सबक आप खुद के लिए रखिए।
किसके आदेश का इंतजार कर रहे हैं? जब सब कुछ हमारी अस्मिता, हमारा सम्मान जब तार तार हो जाएगा तब वो कानून लाओगे।
जो भी दुखद घटना है इसकी निंदा होनी चाहिए और एक्शन होना चाहिए, और जो एक्यूज है, जो आरोपी है, उसके ऊपर हमारी सरकार ने पूरी एक्शन ली है।
लोग सड़कों पे आ रहे हैं। पहली बार इतिहास में महाराष्ट्र में ऐसा हुआ कि आठ घंटे से ज्यादा ट्रेन रोकी है जनता ने।
आपके जैसे नहीं, उद्योगपति के घर के नीचे बॉम्ब रखते थे, सौ करोड़ रुपया वसूली बार लेडीज बार से वसूली करते थे, माँ वसूली नाम का इनका आगाड़ी था, इसके लिए लोग ने इनको उठा के फेंक दिया।
जनता का आक्रोश समझिए, जनता सड़कों पे जब आने लगती है तो कुर्सी छोड़ना होता है। ये इतिहास में घट चुका है और फिर घटेगा।
एक एक करके अपनी बात रखेंगे, ठीक है।
इसके लिए हम आपसे हाथ जोड़ के
पहले चित्रा
आप दोनों लोगों की बात
विनती करते
जी,
हो गई।
हैं,
पहले ये हिंदुत्व
सेलेक्टिव पॉलिटिक्स से रेप
आपसे हाथ जोड़
के लिए लड़े थे
जैसे
के विनती
ये लोग,
मामलों में कम से कम अपने
करते हैं।
उसके बाद महाराष्ट्र
चित्रा जी,
आप को दूर रखना
की जनता को
चित्रा जी,
चाहिए और राज्य देखकर जुबान नहीं बदलनी चाहिए।
धोखा देकर वो कांग्रेस के कांग्रेस के
लेकिन पश्चिम
चित्रा जी,
साथ चले गए।
बंगाल को लेकर राजनीति किस तरह से जारी, मैं लौट रही हूं।
चित्रा जी, सरकार में बैठे लोग इतने असंवेदनशील कैसे हो सकते?
ममता बनर्जी मुख्यमंत्री आज सामने आए, उनकी ओर से क्या कहा गया और बीजेपी ने क्या पलटवार किया है, दोनों नेताओं को सुनते हैं, फिर चर्चा में आगे बढ़ेंगे।
केवल एक ही राज्य है जहाँ से चुनावी हिंसा की खबरें आती हैं और वो है पश्चिम बंगाल। तो ममता जी, आपकी सरकार की में चुनाव में हिंसा होती है, जीतने के बाद हिंसा होती है, और इसीलिए आपके दिमाग में भी इतनी घनघोर और दर्दनाक हिंसा करने वालों के बचाव की जुगत सरकार कर रही है। और मैं यहाँ यह भी कहना सकता हूँ, हो सकता है ममता जी बड़ी बेबसी में भी हो, क्योंकि आपने जिन आपराधिक तत्वों का साथ लिया था, मुझे लगता है कि उनके हौसले बुलंद इतने हो गए हैं कि शायद ममता बनर्जी के लिए इसके अलावा कोई चारा नहीं है कि वो उसका बचाव करें, क्योंकि शायद उनको रोकना उनकी क्षमता से बाहर हो गया।
আজকে বন্ধ রেখে দিয়েছে বিজেপি জেনে শুনে, কারণ ওদের ডেড বডি চাই। আমরা শান্তি চাই, আমরা বিচার চাই, আমরা দোষী ব্যক্তির শাস্তি চাই, ফাঁসি চাই। আর ওরা দোষী ব্যক্তি যাতে ফাঁসি না হয়, বিচারের বাণী যাতে নীরবে নিভৃতে কাঁদে, ওরা কিন্তু আন্দোলনটাকে জল ঢেলে দিয়ে আসল আন্দোলন থেকে চক্রান্তের খেলায় নেমেছে।
বাংলাকে বদনাম করার খেলায় নেমেছে।
आज आप किसको बचाने में लगी हैं? ये डे वन से दिखाई पड़ रहा है कि प्रिंसिपल को दूसरे कॉलेज का प्रिंसिपल बनाना, उसके उपरांत उस जगह को सील ना करना, क्राइम सीन को सील ना करना, उसके बाद क्राइम सीन के पूरे इलाके में तोड़फोड़ हो जाना, उसके बाद सीबीआई को ट्रांसफर ना करना, और अब अब ध्यान भटकाने के लिए कहते हैं फांसी देने की बात। तो मैं बताना चाहता हूं, फांसी यहां एक प्रक्रिया के तहत दी जाती है। अफसोस की बात यह है कि सर्वोच्च न्यायालय ने स्वयं कहा कि सबूत तो आपने इतने मिटा दिए हैं, सबूतों के साथ इतनी छेड़छाड़ कर दी है ताकि यह काम आसान नहीं है। और अगर आपके मन में इतना है तो मैं पश्चिम बंगाल सरकार से पूछना चाहता हूं, रेप के कितने मामलों में फांसी दिलवा दी है? वो अपना कन्विक्शन रेट बताएं। इससे बहुत साफ है कि जो कुछ पश्चिम बंगाल में हो रहा है वो मुझे लगता है एक पीड़िता के साथ होने वाले न्याय का मजाक और आघात ही नहीं है, संविधान की मूल भावना पर सबसे बड़ा आघात है।
মোদিবাবু আপনার পার্টিকে দিয়ে আগুন লাগাচ্ছেন, মনে রাখবেন, বাংলায় যদি আগুন লাগান আসামও থেমে থাকবে না, নর্থ ইস্টও থেমে থাকবে না, উত্তরপ্রদেশও থেমে থাকবে না, বিহারও থেমে থাকবে না, ঝাড়খণ্ডও থেমে থাকবে না, উড়িষ্যাও থেমে থাকবে না, আর দিল্লিও থেমে থাকবে না। আপনার চেয়ারটা আমরা টলমল করে দেবো।
ममता बनर्जी का यही वो बयान है जिसको लेकर भारतीय जनता पार्टी के नेता काफी ज्यादा आक्रामक हैं। देश विरोधी बयान इसको करार देने में लगातार पार्टी लगी हुई है। सत्यप्रकाश जी, जल्दी से एक टिप्पणी ममता बनर्जी के इस बयान पर। वो कह रही हैं कि अगर आग लगाने की कोशिश पश्चिम बंगाल में की जाएगी तो देश का बाकी हिस्सा भी नहीं बचेगा।
ये वो ऐसा धमका रही हैं जैसे केजरीवाल जी भ्रष्टाचार में गिरफ्तार होने के बाद कहते थे हमारी सरकार आएगी तो हम भी सबको जेल में डाल देंगे। ममता बनर्जी को फिर से पुनः आग्रह है, अपने गिरेबान में झांकिए। सुधांशु त्रिवेदी जी ने स्पष्ट कहा कि आपने पाँच जगह ऐसी हरकतें की हैं जिससे इस रेप कांड को दबाने की कोशिश करते हुए नजर आती हैं आपकी पुलिस और आपकी सरकार। रेप के सेलेक्टिविज्म पे मैं खिलाफ हूं। आशुतोष जी बहुत अच्छी बात कह रहे थे, लेकिन आशुतोष जी अपने जो पार्टी के गॉड फादर है ना, उनकी बात बस भूल गए। लड़के हैं, गलती हो जाती है। अखिलेश जी ने भी क्या बयान दिया वो बात भूल गए। तो हर पार्टी सामने आए ना, अपनी पार्टी अपने गिरेबान देखे ना। कोई राज्य नहीं, ये मेरा राज्य वो तेरा राज्य, मैं इसका समर्थक नहीं हूं। हर पर सवाल पूछिए और अपने आप पर भी सवाल पूछिए। अगर ममता बनर्जी जी ने ये किया तो क्या समाजवादी पार्टी वहाँ प्रदर्शन करने गई? नहीं गई। एक सवाल ट्वीट करके पूछा अखिलेश जी ने कि ममता जी ये घटना का ऐसी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में पाँच गलतियाँ आपने की, नहीं पूछा ना। उनको बचाते हुए नजर आए तो दूसरी पार्टी पूछेगी तो आपको लगेगा सेलेक्टिविज्म है कि भाजपा वहाँ नहीं पूछती, कांग्रेस वहाँ नहीं पूछती। राहुल गांधी से जब सवाल सीधा पूछा गया तो कहा कि आप डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं। इतनी बड़ी घटना हो गई, एक डॉक्टर मर गई रेप के कारण, हत्या कर दी गई। राहुल गांधी को यह सवाल डिस्ट्रैक्शन लगता है। आशुतोष वर्मा जी, गिरेबां आपका बहुत बहुत संकुचित है और आप उस पर कुछ बोलना नहीं चाहते तो फिर रेप पर सवाल उठेगा, रेप पे राजनीति होगी और राजनीति में महिलाओं के हक के सवाल को लेकर अगर कोई पार्टी कहीं लड़ेगी उसका स्वागत होगा।
आशुतोष जी, ठीक है, आशुतोष वर्मा जी,
हाँ बिल्कुल बढ़िया बोला इन्होंने। मैं सत्यप्रकाश मिश्रा जेडीयू के जो नेता हैं, मैं उनकी भाषाओं को देख रहा था और जेडीयू के नेता और नीतीश कुमार के के शब्द महिलाओं के लिए क्या थे, ये हम सबने देश में देखा। तो इसलिए आपसे उम्मीद नहीं करते हैं कि आप महिलाओं को किस प्रकार से देखते हैं।
हमारे नेता ने माफी भी मांगी सर झुका के, और कुछ फिर मांग लें।
ठीक है, उस ये तो आप तो पूरी दुनिया जानती है, इसमें कोई बताने की जरूरत नहीं है।
उन्होंने कोई बात सदन में कही थी, उन्होंने उस बात के लिए कहा मैं शर्मिंदा हूँ और माफी मांगता हूँ सर झुकाकर।
अब मेरी बात पूरी होने दी, मेरी बात मेरी बात पूरी दे, मेरी बात पूरी होने, मेरी बात पूरी हो जाती है, इसलिए इसलिए आप हमको ये ना बताएँ कि समाजवादी पार्टी क्या करती है।
जी
हम तो ये कह रहे हैं ना कि भारतीय जनता पार्टी का ये मोडस ऑपरेंडी है कि पहले पहले आंदोलन करवाओ, उसमें आग लगाओ और उसके बाद सरकार को गिराने की कोशिश करो।
आशुतोष जी, आप चाहते हैं सारी पार्टी चुप बैठती कलकत्ता रेप की इस घटना पर जिसको ममता बनर्जी दबाने की लगातार कोशिश कर
जिस एक मिनट सत्यप्रकाश जी बीच में न, देखिए देखिए चित्रा जी, मैं बीच में नहीं
आशुतोष जी,
रही थी?
बोल रहा था, इनको कहिए शांत रहिए।
आशुतोष जी की बात हो जाए। हाँ बोलिए बोलिए बोलिए।
हाँ पूरी बात कहिए।
हाँ।
डॉक्टर महिला का वहाँ रेप हुआ, पूरे देश आक्रोशित है और डॉक्टरों ने पूरे देश में, मैं खुद चिकित्सक हूँ, मैं खुद उसके आंदोलन में खड़ा था, पूरे देश में आंदोलन और शांतिपूर्वक आंदोलन हुआ, प्रोटेस्ट भी हुआ, लेकिन जैसे ही भारतीय जनता पार्टी के गुंडे उसमें घुसे, वो राजनीतिकरण हुआ, वो लगातार देश में जो है वो आग में घी डाल रहा है। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी इतनी घिनौनी है कि वो एक रेप पीड़िता की लाश के ऊपर खड़े होकर राजनीति कर रही है।